और आज का फर्स्ट प्रश्न है कि नाशपाती का वैज्ञानिक या वानस्पतिक नाम क्या होता है। अगर आपको आंसर मालूम होगा तो टाइप जरूर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में, इसे पता चलेगा कि आपकी रिवीजन भी हो रहा है और आपकी तैयारी कैसी चल रही है, इसे यही पता चलता है आपकी आंसर के अनुसार। तो नाशपाती का जो वैज्ञानिक नाम होता है, अब तक आपका आंसर भी आ गया होगा, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number A Pyrus communis, यानी कि जिन भी दोस्त का ऑप्शन नंबर ए है बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। और ये जो प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि मुकुलन द्वारा निम्नांकित में किस में होता है, यानी कि मुकुलन द्वारा जनन निम्नांकित में किस में होता है। तो अब तक आपका आंसर भी आ चुका होगा। ये हंड्रेड परसेंट बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि मुकुलन द्वारा किस में जनन होता है। ईस्ट, हाइड्रा, सी है ए तथा बी दोनों और डी है अमीबा। तो मुकुलन द्वारा जो जनन होता है वह ईस्ट में भी होता है और हाइड्रा में भी होता है। ए तथा बी दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा। और अमीबा अगर पूछता तो अमीबा में द्विखंडन अभिक्रिया होता है दोस्तों। तो याद रखिएगा कि ऑप्शन नंबर जो सी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे जो प्रश्न आप देख रहे हैं कि प्रकंद द्वारा कायिक प्रवर्धन किसमें होता है, तो प्रकंद द्वारा जो कायिक प्रवर्धन होता है, तो जो भी दोस्त आलू और अदरक को आंसर में दे रहे हैं यानी कि डी, उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि प्रकंद द्वारा जो कायिक प्रवर्धन होता है वह आलू और अदरक में ही संभव हो पाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। और बात करें फोर्थ नंबर प्रश्न के बारे में, तो शल्क कंद का निम्नांकित में कौन उदाहरण है। तो शल्क कंद का जो महत्वपूर्ण जो उदाहरण होता है वह प्याज के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। अपना आंसर टाइप करते चलिएगा दोस्तों, क्योंकि इससे पता चलेगा कि आपकी तैयारी कैसी हो रही है। और यहाँ पे प्रश्न है कि आवृत बीजी में किस प्रकार का भ्रूणपोष पाया जाता है। ये काफ़ी बार बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है कि आवृत बीजी में किस प्रकार का भ्रूणपोष पाया जाता है, तो वह द्विगुणित होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। अपना आंसर मिलाते चलिएगा दोस्तों। और परागपिंड निम्नांकित में किसमें पाया जाता है? परागपिंड, तो आपको बताना है कि परागपिंड निम्नांकित में किसमें पाया जाता है। तो अब तक आपका आंसर भी आगे होगा, ये न्यू क्वेश्चन है। तो मदार में जो होता है ये परागपिंड पाया जाता है, पहली बार आप नाम सुने होंगे, लेकिन ये बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, याद रखिएगा। मदार पिंड, परागपिंड मदार ही होता है। और यहाँ पे प्रश्न है कि निम्नांकित में कौन पार्थेनोकार्पिक फल है। पार्थेनोकार्पिक फल के रूप में इनमें से बताना है कौन है। तो जो केला होता है बनाना, वही पार्थोकार्पिक के फल के रूप में होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और ये जो प्रश्न आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कि स्तन ग्रंथियों निम्नांकित में किस ग्रंथि का रूपांतरण है, स्तन ग्रंथि या निम्नांकित में किस ग्रंथि का उपा रूपांतरण होता है, तो आपका आंसर भी अब तक आ चुका होगा। तो इसका जो आंसर होगा वह इसके श्वेत ग्रंथि के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा। और हीमोकोरियल अपरा, हीमोकोरियल अपरा निम्नांकित में किसमें पाया जाता है? तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि हीमोकोरियल अपरा निम्नांकित में किसमें पाया जाता है। तो अब तक आपका आंसर भी आ गया होगा, यह शशक में पाया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि अब जितने भी क्वेश्चंस आएंगे वह सभी बोर्ड से रिलेटेड आएंगे और बोर्ड एग्जाम में अगर इस सेशनों को अगर अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो एक भी प्रश्नोत्तर नहीं छूटेगा। आपकी बार का जो लक्ष्य है सत्तर में सत्तर, तो पूर्णतः आप पर विश्वास है कि आप लाएंगे ही सत्तर में सत्तर। और यहाँ प्रश्न के भ्रूण में आनुवंशिक विकार के अध्ययन के लिए निम्नांकित में कौन सा परिरक्षण इस्तेमाल किया जाता है? आपको बता दें कौन सा परिरक्षण इस्तेमाल किया जाता है भ्रूण में आनुवंशिक विकार के अध्ययन के लिए। तो अब तक आपका आंसर भी आ चुका होगा कि एमनियोसेंटेसिस के नामक परीक्षण इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है सही आंसर हो जाएगा। और ये जो प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि अमर बेल क्या है। आपको बताना है कि अमर बेल क्या होता है। तो अमर बेल में क्या होता है, ये तो पूरा लतर ही होता है। हम देखते होंगे कि आम हो या कोई भी वृक्ष हो उस पर पीले और लाल की तरह छाप लेता है, ठीक। इस पर ओनली फोर ताना ही होता है, न कि इस पर पत्ती होता है। तो मूल पर जीवित तो होगा नहीं और अधिपादप होगा नहीं, तो पूर्ण तन पर जीवी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो सी है बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसमें पूर्णतः तना ही होता है दोस्तों, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा कि अमरबेल क्या होता है। और जलीय यानी कि हाइड्रोफाइट्स पौधे का निम्नांकित में कौन उदाहरण है? काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि हाइड्रोफाइट्स पौधे का निम्नांकित में कौन उदाहरण है, तो कमल ही होता है, यानी कि ये इसका सही आंसर हो जाएगा। उत्परिवर्तन निम्नांकित में किसके द्वारा प्रेरित कराया जाता है? आपको बताना है कि उत्परिवर्तन जो होता है वह किसके द्वारा प्रेरित कराया जाता है। तो अब तक आपका आंसर भी आ चुका होगा, तो इंफ्रारेड विकिरण के द्वारा ऐसा संभव हो पाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं।
और यहाँ पे पूछ लिया है कि मानव में रुधिर वर्ग ए बी ओ के लिए कितने जिम जिन जिम्मेवार हैं। तो इसमें क्या होता है कि ए होता है, बी होता है, ए बी होता है और ओ होता है। तो इसमें पूछा है कि कितने जीन जिम्मेवार होता है, तो जाहिर सी बात है चार ही होंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। और इसके प्रकार है ए बी पॉजिटिव या ए बी, ये तो अलग से इसके प्रकार होते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है कि चार से अधिक होगा, तो चार ही मुख्यतः होते हैं दोस्तों, क्योंकि ओ में ही शामिल होता है O positive O negative, A B में शामिल होता है O A B positive A A B negative, तो ये तो अलग से है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। मानव रुधिर में ए रुधिर वर्ग ए बी ओ के लिए कितने जिम-, जिम्मेवार है, तो वह चार ही होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न कि बी डी एन ए में दो न्यूक्लियोटाइड के बीच, यानी कि दो न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी कितनी होती है, कितनी एंगस्ट्रॉम। आपको बता दें सबसे पहले एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है दस के पावर दस मीटर, ठीक। तो यहाँ पूछा है कि दो न्यूक्लियोटाइडों के बीच की दूरी होता है तीन दशमलव चार एंगस्ट्रॉम, तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। तो ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी के बारे में सोचे उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे जो प्रश्न है कि निम्नांकित में समापन कूट कौन है, समापन कूट इनमें से बताना है कौन सा है। तो इसमें यू ए जी भी समापन कूट होता है और यू डबल ए भी समापन कूट होता है, तो यहाँ पे ये तो होगा नहीं, ये तो होगा नहीं, ये तो होगा नहीं, तो ऑप्शन नंबर जो सी बचा यानी कि यू डबल ए, यही समापन कूट होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर सी के बारे में सोचे हैं उनका बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि यह चैनल जो बनाया गया है सिर्फ आपके ही सहारे बनाया गया है। आप जैसा चाहेंगे वैसा ही चैनल के माध्यम से प्रोवाइड किया जाएगा। तो एक बार ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि ये सेशन आपको कैसा लगा और किस प्रकार के आप वीडियो चाहते हैं, सब्जेक्टिव हो, ऑब्जेक्टिव हो, किस प्रकार के ज़्यादा वीडियो चाहते हैं इस चैनल के माध्यम से, तो आपको वहीं प्रोवाइड किया जाएगा। और यहाँ प्रश्न है कि डीएनए द्विकुंडली की विशेषता निम्नांकित में क्या है। आपको बताना है कि डीएनए द्विकुंडली की विशेषता निम्नांकित में क्या है, तो आपका भी आंसर अब तक आ चुका होगा। तो पूरक तथा प्रति समानांतर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। और बात करें मनुष्य का अवशेषी अंग निम्नांकित में बताएं, तो सर्वप्रथम जो अवशेषी अंग होता है तो, तो अपेंडिक्स होता है, लेकिन अपेंडिक्स इसमें है नहीं, तो अवशेषी अंग के रूप में पेल्विक जो है वह सही आंसर हो जाएगा। पेल्विक यानी कि डी के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ प्रश्न है कि आर्कियोप्टेरिक्स किस काल में पाए जाने वाला एक पक्षी था, और कियोपेट्रिक्स किस काल में पाए जाने वाला एक पक्षी था? तो आपको बताना है किस काल में पाया जाता था। तो जो जुरासिक काल था उसमें ही पाया जाता था, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जीवाश्म के अध्ययन को क्या कहते हैं? काफ़ी महत्वपूर्ण दोस्तों इस सवाल के बारे में बताएंगे कि जीवाश्म के अध्ययन को हम लोग पेलिन पेलियोन्टोलॉजी कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है इसका राइट आंसर आंसर हो जाएगा। और पूछता पूछता है कि मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो आपको इसका आंसर सौ परसेंट मालूम होगा कि होमोसेपियंस जो होता है वह मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होता है होमोसेपियंस। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जीवाश्म के अध्ययन को पेलियोन्टोलॉजी कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। और बात करें इक्कीस नंबर प्रश्न के बारे में कि राइबोन्यूक्लियोटाइड को निम्नांकित में कौन परिभाषित करता है, इसमें से कौन परिभाषित करता है राइबोन्यूक्लियोटाइड को, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह राइबो शर्करा और नाइट्रोजन जीनस क्षार ही करता है, यानी कि जो ऑप्शन नंबर ए है उसका बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए के बारे में सोचे हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। और बात करें बाईस नंबर प्रश्न के बारे में कि किस कोशिकांग की मदद से स्थानांतरण यानी कि ट्रांसलेशन की क्रिया संपन्न होती है, उसका नाम बताना है किसके लिए, तो पूरा किस कोशिका की मदद से, तो यह जो कोशिका होती है वह राइबोसोम ही होती है, यानी कि जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी के बारे में सोचे उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि लाइक से पता चलता है कि आपको सेशन अच्छी लग रही है और इसी प्रकार से और भी वीडियो निकालने की एक होता है ना मोटिवेशन, वही मोटिवेशन मिलता है, ठीक। और ह्यूमरल असंक्रमणीयता किससे संबंधित है, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि ह्यूमरल असंक्रमणीयता किससे संबंधित है, तो जल्दी जल्दी में नहीं कर दीजिएगा टी कोशिका, बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि बी कोशिकाएं इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऐस, ऐसा है कि टी कोशिका ये दूसरे जो प्रश्न होता है उसमें टी लिम्फोसाइट या टी कोशिकाएं संबंधित होता है, लेकिन यहाँ पे ह्यूमरल असंक्रमणीयता पूछा है दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर जो बी है बी कोशिकाएं इसका राइट आंसर हो जाएगा सौ परसेंट। और यहाँ प्रश्न की टाइफाइड बीमारी का निम्नांकित में कौन रोगजनक है, टाइफाइड, तो टाइफाइड से ही संबंधित होगा टाइफी, तो देखेंगे टाइफी किस किस ऑप्शन में है, तो साल्मोनेला टाइफी, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा।
और इसमें जो टेस्ट लगाया जाता है वह बिडोल टेस्ट लगाया जाता है, याद रखिएगा। और यहाँ प्रश्न कि केंचुआ, फफूंद, गोबर बिट्टल तथा मृदा माइट्स आदि में क्या समानता है, यानी कि इसमें समानता के रूप में क्या पाया जाता है, तो आपको बताना है क्या इसका आंसर आ जाएगा। तो इसका आंसर अब तक आ गया होगा आपका कि डेट्रीटिवोरस, जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर डी को क्लिक किए हैं उनका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि गिर वन किसके लिए विख्यात है, जिराफ, चित्ता, हिरन या शेर? इसे सिंह भी कह सकते हैं। तो जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर डी के बारे में सोचे हैं यानी कि शेर, उनका बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा कि क्योंकि गिर जो वन है, गिर राष्ट्रीय उद्यान, यह सिंह के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि शेरों के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और ये जो प्रश्न आप देख रहे हैं कि एक पारितंत्र में आहार श्रृंखला कितने प्रकार की होती है, तो यह ग्रेजिंग भी होती है, डेट्रिटस भी होती है, यानी कि सी के साथ इसका जाहिर सी बात है इसका राइट आंसर चला जाएगा ए तथा बी दोनों। तो एक परितंत्र में आहार श्रृंखला कितने प्रकार की होती है, तो ए तथा बी दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा। सी जो भी दोस्त सी को बताए हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ प्रश्न के निम्नांकित में कौन सा जंतु विलुप्त हो गए हैं, तो हिरन तो ये तो जाहिर सी बात है ये तो पाई जाती है, बाघ भी यहाँ पे पाया जाता है और सफ़ेद मोर भी पाया जाता है। तो विलुप्त अब तक आपको पता चल गया होगा कि विलुप्त इनमें से कौन सा है। तो जो डोडो है, डोडो पक्षी, इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि बी जो है ये विलुप्त हो गया है, डोडो है जो कि विलुप्त हो गया है। और यहाँ प्रश्न है कि मरुद भिद पौधा में से कौन है, मरुद भिद पौधा में से इनमें से कौन है, अगर बताना है इनमें से मरुद भिद पौधा कौन है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो नागफनी के इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर जलोदभिद कहता तो वह कमल के साथ इसका राइट आंसर चला जाता, लेकिन यहाँ पे मरुदभिद पौधा पूछा है तो नागफनी is the right answer for this question. दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि प्राकृतिक जीन क्लोनिंग संवाहक का उदाहरण है, तो प्राकृतिक जीन क्लोनिंग, क्लोनिंग संवाहक का जो मुख्यतः उदाहरण होता है वह उसका टाइप प्लाज्मिड होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, टी प्लाज्मिड होता है दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न के अम्लीय वर्षा का मुख्य कारक क्या होता है, तो ये तो हंड्रेड टेन परसेंट विद्यार्थी को आंसर मालूम होगा कि अम्लीय वर्षा का जो मुख्य कारक क्या होता है। अब तक आपका आंसर भी आ गया होगा कि इसका राइट आंसर हो जाता है N O two and S O two, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड। ठीक, तो बीस का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ प्रश्न की सरबती सरबती सोनोरा तथा कल्याण सोना किसकी प्रोन्नत किस्में है? तो ये तो बहुत बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है कि सरबती सोनोरा कल्याण सोना किसकी प्रोन्नत किस्में है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पे बायोलॉजी में ज़्यादातर गेहूं का ही बात किया गया है, यानी कि यहाँ पे जो किस्में पूछा जाता है तो लगभग 90% जो क्वेश्चन किस्में से पूछा जाता है कि किसकी किस्में है, तो ये गेहूं का ही आता है। तो गेहूं is the right answer for this question, यानी कि बी इसका सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ प्रश्न कि दूध किस जीवाणु द्वारा दही में रूपांतरित होता है, तो ये तो प्रश्न हम लोग छठे से ही पढ़ते आ रहे हैं, तो इसका राइट आंसर अब तक आपका आ चुका होगा कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो दूध का, दूध किस जीवाणु द्वारा दही में रूपांतरित करता है, तो वह लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु के कारण ही ऐसा संभव हो पाता है, यानी कि सी इसका सही आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि ये चैनल बनाया गया है सिर्फ आपके लिए ही, तो एक लाइक तो बनता ही है। और चैनल पर नए जुड़े तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कायिक भ्रूण, कायिक भ्रूणोद्भव निम्नांकित में किसके द्वारा किया जा सकता है? तो कायिक भ्रूणोद्भव पूछा है कि निम्नांकित में किसके लिए, किसके द्वारा किया जा सकता है, तो इसका राइट आंसर जो होता है दोस्तों, अब तक आपका राइट आंसर आ जाएगा, यह कोशिका संवर्धन के कारण ही ऐसा संभव हो पाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, यानी कि A is the right answer for this question. और यहाँ प्रश्न की आर एन ए आई तरीके से, यानी कि जो यहाँ पे इस तरह से होता है R N A, R N A I, यानी कि वन पर है या आई पर है, तरीके से किसे नियंत्रित किया जाता है? बाल कृमि को या नेमिटोड्स को या कवकों को या जीवाणुओं को। तो आर एन ए आई तरीके से किसे नियंत्रित किया जाता है, तो अब तक आपका आंसर आ चुका होगा। तो जो कवक होता है कवकों को नियंत्रित किया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ये सेशन आपको थोड़ा सा भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए जुड़े हों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी प्रकार से महत्वपूर्ण सेशन आते रहेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई उम्मीदों के साथ। Thank you.